ओम शांति ओम शांति ओम शांति गुड़ीवनीं तरियुक अब सब भी कहा है तरियुक इस तरियुक में हरे इंद्ध मन नेशा हो गया है इस तरिये हमको आपस में एक सुख शांति आनंग उशी उस जीवन को जीना है तो हम पहले एक दूसरे को समझने का प्रयास करना है हम सब कौन है बले आपको आपका बंचे का उम्र अभी 14 साल हो सकता है 16 साल हो सकता है 17 साल हो सकता है लेकिन जब से वो पाइदा वह आपके connection में आया उसके पेहन है आप कौन थे हो कौन थे एक वग तो जोचो हम कहते हैं अ हम मेरा बच्चा वेरा बाद मानना है लेक्श हो सकता है बिखो अिन एक एक जाम को दिखा तो हरेक मनिश में जैसे संस्कार होता है, संस्कार मतलब एक करकिर की record, files, CZ सब्जों जैसे आप देखते हैं, computer में या mobile में files को खोुदा है, software होता है वाईसे ही हर एक मनिश में इस शरीर के साथ इक आत्मा होता है वो आत्मा को हम अपनी भाशा में क्या बोचे हैं? एनर्जी बोलते हैं, रूप बेज़ते हैं, खाव चाहिते की शक्ती बोलते हैं, सोल बोलते हैं, कुछ भी बोलो उस आत्मा में इस सर्स्कार जो होता है, वो पांच प्रकार को होता है वो समझिये सबी, पहला संस्कार पाश्च शंसस्कार पाश्च शंस्कार मनलब क्या है? पूर्व जनंका संस्कार है क्य constitu समझो आपको दो बच्चे हैं एक बच्च्या हमें एक इमशाय सत्री बोला एक बच्चा खभी ते शबी नहीं बोलता है आपको उसको समझाना है लेकिन आप समझाते नहीं जांटे लेकिन वो बच्चे को सत्य बोलने का संस्कार एक में है एक में जूत बोलने का संस्कार आप क्या समझते हैं तो मेरा बच्चा है ये तो सत्य बोलना है जूत क्यों बोलता है लेकिन आपको ये पता नहीं वो बच् विए अब आपके जीवन में आया था, आपके पहले कहा थे हो, आपके जीवन में आने के पहले कहाते हो, बुरु जनम में, निसी का किसी के, संबह में का, वहान एक FIKE होता है, एक RECORD होता है, जो जूट बोले था, जैसे आप यहां कालपूर में, आपके गर्दे कंपूट म तो सिदी में रेकार्ड किया यह सिदी लेकर करके आप वही दूसरी जगह पे कया राजास्तान में डाए वहाँ एक कप्पूटर में डाला बथा उप स्ष्टाल करता आजो कि परका सीदी में जो है वो बलता है क्या? मनुश्य के शेरीर भी वैसा है इदर अंदर आत्मा जो है सोल वो संस्कार को क्यारी करता है एक बच्चा जब घर में देखता है उस घर में पहरे बच्चे रिसीव करता है vibrations घर में जैसा सबका मंतर quality सोच चलता है उसको vibration देखे वो vibration किस पर असर पड़ता है पानी पर पड़ता है बोजन पर पड़ता है बच्चों पर पड़ता है और चार दिवाव पर पड़ता है और हम चाहते है हमारा बच्चा number one बना है हमारा बच्च अभी भी बेद नहीं हो ना है हमारा बच्च भीimen, हमारा बाध मानना चाहिए यह हमारा स्युष निर्श क्या सुष को पाश्त दयका संसकार बच्चा, माना अभी आपको बच्चा है लेकिन उसमें बूरु जनों को संसकार ये काता है इन पहला दूसरा है परिवार से बिला हुआ सर्सकार मांत पिता गर्णिक लिया विवहार करता है उस दो सर्सकार बच्चों के उपर बता है वो है परिवार तीसरा सर्सकार होता है यानी स्कूल जाता है फ्रेंट्स के साथ मिल चुलते हैं उनसे भी कही रेकॉर्ड होता है वो केते हैं एन्वीरॉनमेंट्स और चोटा होता है बच्चे को अच्चा एक को मन का शिंति मिला एक अच्ची तरफ प्रेलना मिला वो कुछ बदलने के लिए क्राई करता है वो है विल्पावर मनोंबल और बहुत इंपॉर्टेट संस्कार है हर एक में है इसको कहते है ओरिजिनल संस्कार यानि सभी का यही संस्कार होता है वो ओरिजिनल संस्कार ये सब संस्कार होता है अरे इस संस्कार होता है पाष्ट का संस्कार वातावर वुदी रामेन का संस्कार विरुखवर अनोबर को संस्कार और फाइनली वरिजीनल वास्तवको संस्कार ऐसे हम अरेज इंसान में 5500? इच्ना इसमा फैल हो मतना जी? 5500 आप भी बोले तो आपको भी रेकॉर्ड होँता है 5 प्रकार को संस्कार हर एक में आते हैं यह संस्कार पूरु जनन सेटें कही अंतर रेकॉर्ड ओके आता है यहां भी सीथता है स्कूल और फ्रेंड्से भी सीथता है और कही बाते इसको बदलने के लिए मन दुडु बखाए इसको बेदुको वाटा संस्कार